में ताट करते है अड्रेट अफ मैट्रिक्स अिसे को लिखेंगे और क्या है यह जा समझना अपने को यह देखते हैं कि में जुए है कि मैट्रिक्स की एक है मैट्रिक्स काथर हम निकालना होगा हमाल यह A matrix है, matrix A equal to दिया है, कुछ हमाल लेते हैं something A, B, C, D type के इसके element कुछ है, इस matrix का हमें adjoint निकालना है, तो adjoint of matrix A कैसे लिखेंगे, adjoint of matrix को ही लिखेंगे, अगर matrix A का मुझे adjoint लिखना होगा, तो adjoint of matrix A लिखेंगे ऐसे, adjoint लिखेंगे ऐसे, फिर यहाँ लिखेंगे A, matrix A है तो A लिखेंगे, matrix कहीं B होगा, तो adjoint ऐसे लिखेंगे, फिर यहाँ लिखेंगे B, matrix को जिस से रिपजन करेंगे हमेशा वो capital letter होता है, mostly, बाकि किसी से भी कर सकते हैं, वो set जैसे condition नहीं है, कि हमेशा capital X से करेंगे, capital A से करेंगे, किसी से भी कर सकते हैं, most probably आपको capital letter में ही दिया रहेगा, ओके, ठीक है, चली, अब इस matrix का जैसे हमें adjoint निकालना है, तो पहले हम co-factor matrix निकालना चाहिए, तो फेक्टर matrix कैसे निकालते हैं, उसका power matrix निकालने का आसान तरीका है, minor matrix निकालना आता है, तो factor और minor matrix, निकालना आता है कि नहीं, अब ज़िससे, minor matrix म zal निकालना होगा, तो हम कैसे निकालना होगा, समझो, इसका maybe not matrix, मैंट्रिक्स की मैं बात कर रहा हूं तो यहां मैं किसकी किसकी लिखूं देखो अगर मैं पहले मैं इसको लिखूंगा M11 मतलब फस्ट रो का इलिमेंट है फस्ट कॉलम का इलिमेंट है जो नमबर लिखेंगे सब्सक्राइब यह बिसिकली ऐसे वोलते हैं ए आरसी समझो यह पहला नमबर आफ रो को रॉप्पेज़न करता है दूसरा नमबर नमबर आफ कॉलम को रॉप्प मतलब यहां M11 लिख दिया हमने इसका मतलब क्या है माइनन मैट्रिक्स निकाल रहे है उस एलिमेंट का जो फस्ट रो में है और फस्ट कॉलम में है तो कुछ नहीं करना होता है जिस रो जिस कॉलम में आ रहा है उनके सभी अलिमेंट क्या करेंगे हाइड करेंगे चोड़ द मतलब मैं क्या है इसे तरह से में M12 की बात करूंगा तो मतलब क्या है क्या रहे है बात करेंगे लिख थीक है अब मुझे को स्वेक्टर मेंट्रिक्स और निकलना होगा किया निकालना होगा को सेक्टराज के बात करेंगे ये जरूरी है है को फैक्टरं मैट्रिक्स मेंकाइब 只有 कि माइनर मैट्रिक्स तो आप इस तरह संद्रेगGold न मैट्रिक्स की लिए लिखेए जैसे पहले फर्स्ट अलिमेंट के लिए हम लिख रहे हैं कुछ नहीं करना होता है बस माइनेस वन टुद पाउर यहां क्या लिखना है तुम्हें आर प्लस सी आर का मतलब क्या है नंबर आफ रोव सी का मतलब क्या नंबर आफ कॉलम अब यहां लिख देंगे इसी के तो माइनर मैट्रिक्स बनी है M1 1 या तो आप पहले से निकाले रहेंगे नहीं तो यहीं निकाल लेंगे बस माइनस वन टुद पाउर और प्लस सी का अपने को ध्यान रखना है जिस भी एलिमेंट की हमकर फैक्टर मैक्रिक्स निकाल रहे हैं माइनस वन की पाउर में वह ज चलता रहा था और पॉस्ट्यू नेगीट्व साइन आते रहेंगे एसे पहले अल्प्लस करेंगे तो पहला रहें लेकिन यहां से समझो अब देखो दोस्ति यहां से जम निकालेंगे तो क्या होगा यह समझ रहा है अब कोई M11 निकाला है ठीक नहीं तो डारेक्ट यहीं से निकालेंगा जैसे मैं पहले इलिमेंट की बात कर रहा हूं तो माइनस वन टूदी पावर क्या लिखेंगे वन प्लस वन यहां हो जाएगा दोस्त आपनी यह निकाला है चीख नहीं निकाला है तो जिस रो जिस कॉलम है उसको छोड़ दो अभी वहीं चलेगा इस रो में आ तो पॉजिट्व हो जाएगा यह अब इसको सॉल्व करने पर नेगेट्व आ रहा है तो लिखेंगे इसकी वज़े से जो पॉजिट्व नेगेट्व साइन आएगा वह इस तरह से देखना है अपने को ओके तो माइनस बन का स्कॉर करेंगे तो प्लस बना जाएगा डी में मुट्प्राइग करेंगे तो डी ही रह जाएगा इसे तरह से एवन टू निकालेंगे दोस्त एवन टू में अब देखना आए निकाला है मने सी माइनस वन की प्लस टू करेंगे थी तो यहां हो जाएगा मा कि आप है कि अधिए प्लस हो जाता अर्वाइन से से मटिप्राई करते हैं सॉल्व करते हैं वह मैस की केल्कुलेशन तो चलेगी ना कि वह काम सब के तरीके से होंगे यह कुछ रूल से हमें ध्यान रखने पड़ेंगे हर चीज का अपना इक प्रोसीजर होगा इस तरह से करके उसको निकालना है कि अब टू की बाओर नमबर आएगा तो मैने सी कर दिया हमने ये टू निकालेंगे जरा देखना एक इस आपको फैक्टर मैทräक्स क्या बन गया देखो को फैक्टर मैत्रिक्स आप कौ फैक्टर matrix of matrix A इसको हम B माल लेंगे क्या माल लेंगे इसको B अब B matrix जो मिल गया हमारा क्या है B में क्या-क्या है यह लिखेंगे A11 जो अभी निकाले हैं A12 A21 और क्या हो गया यह A22 वो factor matrix मिल गये अब इसके जो element हम लिख देंगे element इसके क्या-क्या है बताओ दोस्वरा पहले में क्या यह लिखेंगे फिर minus C minus B और क्या यह अब यह आ गया को फ्रेक्टर मैट्रिक्स अब मैट्रिक्स का A का मुझे क्या निकालना है एड्जॉइंट मैट्रिक्स निकाल लिए इसके ट्रांसपोस ले लेंगे वो फैक्टर मैट्रिक्स का क्या निकाल लेंगे ट्रांसपोस भी डैस लिख लिएता है या कह्या सिंबल लिखा रहा था स्टेपों तो देखो में क्या त्याइज करूंतों कि removed यहां यहां लिखने यहां क्या ऑगा माइस सी और क्या जाएगा है माड़्य थ्यां नखना इसमें कुछ नहीं समझना होता अगर आपको बहुत अगर लेंगे दिखो डीए है डीए है डाइगोनल की अल्याइमेंट कभी नहीं चेंज होते हैं अपर ट्रेंग्लर लोवर ट्रेंग्लर वाले उनकी करिस्पॉंडिंग पॉजिशन चेंज हो जाएगा जो यहाँ होगा वहां चलेगा इस तरह से करना चींज होगा अपर ट्रेंग्लर से रिप्ले ना है तो कोई दिक्कत नहीं अभी थी क्रॉस रिका करेंगे तो वहां से ये है एड्ज़ुटमे मैंट्रिक्स दक्रमिया समझाते हैं यह फट्रम तो यह अगिंगी दो हम समझते हैं क्या-क्या और इसे रिलेटे जो तुरेस और कॉंसेट हैं उनको भी हम दिख लेते हैं अब यहां समझी जो हम एक ऐसांपल लेते हैं माली और we है इस वे मैंठ्रِक्स का मुझे एड़ॉंक्रेंट मैठ्रिक्स निकालना है अब यह थिक्रोश्टी क्यों इसको कैसे से निकालेंगे यह समझते हैं इसके लिंचा करना है में देखिए पहले को फैक्टर में आ जाओ ना वो तो मैंने समझने के लिए बता दिये माइनर लेकिन माइनर ही क्या हुआ पार प्लस सी हमें देख लिए ना है ठीक है आप यहां देखो मैं a11 निकाल रहा हूं मलाकवडर आ पहला element को फैक्टर मे ह्टिक्स के ले रहा हूं तो माले 되면 की पर क्या होगा फन प्लस वन होगा क्षे आब यह वन पहले element कबात कर रहा हूं हो थो हो रहा है नों तुम्हें कि ये क्या है है ए इंट है और यह एए हैं आठ अज़िए समय मूट है और यह अब टू वन हो गया यह तू हो गया एग टू ठी यह थी वन कि फ्री टू और यह द्री घॉट अ इसको पॉपल्ब तो बच्चा क्या हमारे पास किवल ये बच्चा तु फाइफ ठी वन चाहो तो लिख लो या तुम्हें टारेक्ट एक बार एक स्टेप लिख देता हूं चलो तू हो गया थ्री बच्चे का और क्या बच्चा फाइब वन अब इसको शॉल्व करेंगे दोस्तों का मल्टिपलाई करें गें तो माले प्लट वन जार टू फ्रीफाइजा फिटीन तू माइनस फिटीन होगा यहां मानेस फिफटीन होगा यह सारी चीजों को हम लोग डारेट करेंगे अब रेक वालें देखो जारा अब हम करते हैं करेंगे तो माइनस वन की पार 1 प्लस 2 माइनस वन ही आएका हटाओ इसको आजाएगा अब सेकेंड एलिमेंट की बात कर रहा है तो यह इस रो में है इस कॉलम में इसको छोड़ो बचा क्या 3-1 और 5-1 3 को 1 से मट्रिप्लाइए करेंगे 3-1 जा 3-1 को 5-5 माइनस वाइनस प्लस प्लस 2 कितना एगा लेकिन माइनस 1 की पार 4 तो 11 ही आ जाएगा अब आजाओ एक टू वन में एक टू वन का निकालेंगे तो उस्ट क्या होगा जड़ा बताना एक टू एक प्लस हो जाएगा प्लस की 6 एक टू टू की बात करेंगे तो तो हाँ कि पार माइनस पार 3 आएगा तो माइनस बना आजाएगा ना एक टू टू का मतलब क्या हो गया है हम इसमें आ गए किस एलिमेंट की हम बात कर रहे हैं जब हम इस एलिमेंट की बात कर रहे हैं तो यह कॉलम है मारा यह रोह छोड़ेंगे बचा क्या हमारे पास वन माइनस वन और टू और वन मारे जाएंगा और यह मामंने मेंट क्लेंब होगा तो यह 3 और यह क्या होगा पाव्मेंट हिए यह कमालन छोड़ेंगे बच हमारे पास यह और यह 3 से multiply करेंगे minus 1 को करेंगे तो 0 हो जाएगा लेकिन यहाँ minus 1 की power odd आएगा तो क्या जाएगा minus k minus k 3 आएगा न अब इसे तरह से निकालेंगे किसका a3 1 का a3 1 का निकालेंगे तकी आएगा जरा बताना इसकी बात कर रहा है यह column छोड़ेंगे यह row छोड़ेंगे तो 0 minus 4 आएगा और यहाँ power क्या है even आएगा तो minus 4 यह आजाएगा तो a3 2 की बात करेंगे तो second element भी आगए अब यह row यह column छोड़ना है अपने को बचा क्या हमारे पास यह और यह बचा और यह 5 और यह minus 6 minus 1 आएगा और यहां minus 1 पहले से भी आएगा odd आजाएगा ना power minus 1 क्या हो जाएगा plus हो जाएगा 1 आजाएगा यह 3 3 की बात करें तो last element की बात हो रही है तो इसको हम बात कर रहे है तो यह छोड़ेंगे और यह छोड़ेंगे बचा क्या सब्सक्राइब यह जाएगा ना वैंडर यहां वह रहाए 0 तो सब्सक्राइब कर्या है मुझा सभसक्री मैक्रिक्स। टो हमारे में माट्री के लिए लिमेंट नहीं लिखेंगे और 3 और A3 तभी element रख लेते हैं क्या क्या आ गया element देखो अपने माइनस 13 और क्या है माइनस 8 तो माइनस के 13 माइनस के 8 और क्या है 11 6 3 माइनस 3 और माइनस 4 1 2 अभी आ गया कोफेक्टर मैट्रिक्स तो फैक्टर मैट्रिक्स से अब हमें ट्रांस्पोश मैत्रिक्स निकालना ही तीचिकप्टर मैट्रिक्स का क्या ले लेंगे हम ट्रांस्पोश कर देंगे अगर दपल मेट्रिक्स है तो हाँ ए्डजवाइन्ट finance मैट्रिक्स एटिक्ट रॉप टू क्या ह怕 फिर reverse स्कोर्छ और प्लम में माइनस 13 एंट 11 पहले को पहले कॉलम में दूसरे रोगों दूसरे कॉलम में सिक्स त्री और माइनस त्री माइनस फॉर वाइं कि यह समझ में आ गया अब यह आ गया एड्जॉइंट मैट्रिक्स का एक अलग प्रोसीजर बता देंगो उसमें आ जाएगा इसमाइक निकालना आ गया कोई तिस मैट्रीक्स का हम डिटर्मी का लेंगे? डिटर्मीन कैसे निकालेंगे इस्ट्रmand मैट्रिक्स हमेंक निकालना होतों तो कैसे करेंगे? तो हमालों हमालों इसी मेंट्रिक्स एक हम निकाल रहे है इन्वर्स मेंट्रिक्स टो यहां क्या हो जाएगा यह हमारा फर्मला है अब यह क्या है अब यह मौड आफ जो मैट्रिस का मतलब जो इसका मैंग्निटूड आएगा नॉन जीरो होना चाहिए इनवर्स तभी पॉसिवल होए है जब मौड आफ यह नॉट इक्वल डू क्या है जीरो क्योंकि मौड आफ यह अगर जीरो हो गया तो वन अपॉन जीरो करेंगे इंफिन्टी जैसी कोई चीज आए कि कुछ एक्जिस्टिन्स की बात नहीं हो इस नहीं मतलब है नॉन जीरो है मतलब जीरो को छोड़कर कुछ भी आ रहा है एस्टिमेट्रिक्स को बोलते है किमा यहांना सिंगूलर मैट्रिक्स अब कभी एमसी क्यूं में आपको क्यूं मिलता है कि क्या difference की है ज्रेंटा कीке यह पुर्य है कि सिंगूलर या दोछते हैं तो आप क्या समझाद है क्या समद क्यूंप intent आपं लोग ना होण Lena मैट्रिक्स कес क्यों करी कि क्लिएक गो बोलेंगे इनको invertible matrix का मतलब क्या है उनके inverse exist करेंगे non-singular होगा invertible होने का मतलब क्या है inverse exist करेगा inverse exist उस matrix का inverse क्या करेगा exist करेगा अब उसका matrix का देखो determinant कैसे निकालेंगे इत्रम निकालने का तरीका है एक सारस में बहुत शॉर्ट में पढ़ाओ का शॉर्ट मेंटड के लिए अलग कॉंसेट भी बना देंगे आपको छोटा साय दो मिनट का जलीज बता देंगे लेकिन अभी समझेए जैसे जो अभी मैट्रिक्स हम लोग ने लिखा था कौन सी मैट मैट्रिक्स अब दीके कैसे निकालेंगे इसका मैट्रिक्स अब इस मैट्रिक्स को किसी भी मतलब रोग किसी भी कॉलम या किसी भी एलिमेंट के तो हम क्या कर सकते हैं एक्सपैंड कर सकते हैं माली यह पहले रोज से आप इसको एक्सपैंड कर रहे हैं तो आप क्या लिखि जीरो घ्र क्या अब बहुत सही करना है प्हले रोग से क्स्पेइंट कर रहे हैं पहला एलेमेंट पॉजिटिव होगा दूसरा एलेमेंट नेगेटिव के साथ लिखना है तिसरा एलेमेंट बस वैसे कि लिए वही कोफेकर मैंट्रिक्स लिखना है समझ रहा ना अब यह दिख अब यह ले लिए है तो 3-1 तो अगर आप इसको ध्यान से देखें तो यह है जाब इसे के लिए elements को हम लोगी small a में लिखते थे को factor matrix को capital में लिखते थे को factor matrix को क्या करते थे capital में लिखते थे positive negative sign इस तरह से आता ही था तो यह basically कुछ नहीं मौड आफ एक का मतलब चाहा है मैं फॉर्मॉला एक बार किस्टिप में लिख देता हूं बाकि इसको solve कर देंगे इसका मतलब चाहा है पहला element a11 और पहले का क्या है को factor matrix capital a1 फिर क्या है दूसरा element और दूसरे का क्या है प्लस रहेगा यह क्योंकि अब इसका देखो 12 दिया है तो मानिस वन की पाउर क्या जाएगा तो अपने आप आप आजाएगा कि मलब corresponding elements को अगर उसको factor matrix से मडिप्लाई कर दें तो चाहे diagonal के थो एक्स्पेंट करें चाहे column के थो एक्स्पेंट करें रोग के थो एक्स्पेंट करें हर से क्या जाएगा इसका कोई कहते हैं कि यहां से क्स्पेंट करेंगे तो इसका इलिमंट कैसे निकलता अब यह क्या होगा इसका क्या होगा एक कि यहां से करेंगे को पहले रोज से कर रहे हैं तो यह बता दिए बहुत तनाव नहीं लेना है बहुत आसान सी चीज़ें एक दो बार प्रैक्टिस करोंगे आज जाएगा है यह स्कुरिंग चैट्रस है ठीक है अब यह आगया दोस्त आप इसको हम निकालेंगे दोस्त कल्कुलेट करें बस सॉब करने का तरीका वही है अब चाहिए निकाले हो रख दो वेल्व वहां से एवन वन यह तू निकाले होने क्या तो फैक्टर मैठ्रस क्या लिएक यह हो जाएगा तू इलेवन इंटू क्या हो जाएगा 22-13 करोगे क्या होगा क्यों प्लस के नाईन आएगा कि यह हमें पहले है अब क्या गया हमारा ओड़ आग्या एंवर्ष निकालेंगे तो महरे पास तरीका वही है एंवर्ष कुल तो क्या होगा दोस्त इसका हूं-अपॉण इसका निकाला है कि निकाला है निकला हुआ है यह मैट्रिक्स के रख देंगे हम कि इसको हम यहां क्या करेंगे रख लेंगे कि क्या हो गया कि अब यह हो गया कर लो इसको तो दूर लिए यह हो गया संदर डिवाइड कर दो यह बहर ही रहने दो इसको क्या करेंगे वां कि अब चाहे सारे अलेमेंट को ना है अब इस नाइन से लेगे तो हर एक अलेमेंट को डिवाइड करना पढ़े प्रेक्शन में लिखो या इतना लिखे छोड़ो यह हमारा क्या आप जाएगा इन्वर्स कैसे निकलना है अपने भी क्वेस्ट को करने में हेल्फ करेंगे हमें और आगे भी देखेंगे सब आएंगे और पाएंट को अगे तों को इद्वर्स में खेंगे द्वस्ट की में इन्वर्स मेठीक्स की जब भी होगी बात कि प्रेक्स में चाहे वह ऊटाहर आएगे अगर कोई मैट्रिक्स यह है मां लेते हैं कोई मैट्रिक्स ए है मैट्रिक्स का जो ओडर है वो क्या है मैट्रिक्स का जो ओडर है क्या है इस मैट्रिक्स का अगर मुझे एंट्रिक्स यह आएगा यह आयगा ज्याएगा कि एस्कुर्ण एड़्ट ऑफ मैट्रिक्स क्या जाएगा दोस्त ए आज आएगा अब इसका मतलब देखो अभी वाले क्वेशन की हिसाब सकर हम समझें कि इसका एक्जामपल ने अगर हमने कह दिया जो हमने पीछे वह एक्जामपल लिए एड़्ट उएड़्ट ऑफ 3 into मैट्रिक्स-a तो यहां क्या जाएगा विकॉर्ण ऑफ मैट्रिक्स-a क्या हो गया नाइन और एड़्ट ऑफ कमाट थे हमने निकाला है यहां लिगो यह पार क्या वह offset जरूए नहीं हर बार 3 x 3 की मैट्रिक्स दिया जाए एकर अक्रा मैट्रिक्स हमारी n x n की होती मैट्रिक्स अगर हमारी क्या होती भाई n x n का मतलब क्या है n is squared matrix है हमारा यह है matrix लेकिन इसको order क्या है n x n तो उस case में add joint of k into a equal to kya hooga k to the power n minus 1 add joint of matrix n minus 1 होगा पावर में दोख है 3 x 3 का तो टू है नहीं वहां तो यह आज़ा है एक तो यह हो गई concept बालिवाद एक अपना यह समझना है यह खतरनाक है अब दूसरे concept में आते हम अगर यही मौड लग जाता यही सेम प्रोसीजर सेम concept है अगर 3 x 3 की matrix है मैट्रिक्स हमारी माल लेते हैं क्या है 3 x 3 की है और हमने कहह दिया मौड ऑफ एड़ जॉइंट ऑफ म dry कि कि यह आएगा मॉड ऑफ एडुफ इडू दू पावर की मोड अप्रेटिओं अगर N x N की मैट्रिक्स होती तो अगर N x N की मैट्रिक्स होती तो दोज बता ना तो मॉड आफ एड्वाइंट आफ एक्वल टू क्या होगा दोज लुए दू पाउर क्या हो जाएगा N-1 कोई दिक्षवाली बाद होता है कोई परिशानिया एक छोटा सा कॉंसेट और है यह समझ लो यह जोटा कॉंसेट है यह कहता है यह समझ गए ना इतनी अब इसको समझ देना यह थोड़ा यूनिक है आपको जानना चाहिए अगर हमने कह दिया के एड्जॉइंट ओफ ए और एड्जॉइंट ओफ मैट्रिक्स ए या एड्जॉइंट ओफ ए फिर मैट्रिक्स ए लिखा है एड्जॉइंट ओफ मैट्रिक्स ए या एड्जॉइंट ओफ मैट्रिक्स ए इंटू ए लिखा है ए मैट्रिक्स है कोई इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब होगा ए या मॉड़ ओफ ए और क्या हो जाएगा यहां आई आई का मतलब आइडिंटी मैट्रिक्स है अगर एन क्र सब्सक्राइब कि मैट्रिक से तेहां आई टू आजाएगा और त्री क्रॉस्ट्री की मैट्रिक सोगी तेहां क्या आजाएगा आई त्री आजाएगा एक बार इसको देख लेना मौड अफी है यह है यह सिंबल थ्यान रखना पड़ेगा दोस्ति अपने को समझ के रखना है कि यहां साथ दिया होगा नहीं दिया होगा तो कोई बात नहीं अभी क्लियर करके देख लेकर दोस्ति अपर चेकाओट कर लो कि अपने अपने राक में रहा है कि अ हां ठीक है बढ़िया माड्डमेट्रिक से अपने को करना है और एक छोटा सा और यह कंसेप्ट और है इस कि जैसे वहां लेते हैं दो दो मैंत्रिक्स का प्रोड़क्ट दिया है एंट इटो बी लिखा है इंटो बी लिखा है इसको जब लिखेंगे तो वहां क्या होगा यह एक्स्पैंड करेंगे तो इस तरह से आए और इन वर्स इंसे रिलेटर यहीं कॉंसेप्ट है इस इप इक्वेशन्स आएंगे चाहे चाहे जाओ किम्याइश झाल करेंगे अधन से गयाओ गया कर दो इसे गार इसे घ। झाल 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 तो झाल झाल